मोक्ष क्या है?
मोक्ष माने मुक्ति, मुक्ति माने जड़ता से मुक्ति, चिंता से मुक्ति, भय से मुक्ति और अभाव से मुक्ति। अगर आप थॉटफुल नहीं है तो जॉयफुल नहीं रह सकते।
अर्थ की कामना जब पूरी हो जाती है तो लोग वहीं रुक जाते हैं।
जो कुछ है इसे भोगना, तो काम माने सुख, काम माने प्लेजर, काम माने जॉय।
दुख जैसे होता है तो उसे भी भोगना काम में आएगा।
नहीं, दुख तो कोई नहीं भोगना चाहता, दुख तो अज्ञान से आता है। दुख का कारण केवल अविद्या और अज्ञान है। चिदानंद रूप शिवोहम शिवोहम।
महाराज जी, दी Arun Pandit Show में आपका बहुत बहुत स्वागत है। आज के शो के माध्यम से आ, मेरा जो पहला सवाल आपसे रहेगा वो ये रहेगा, हम चार पुरुषार्थ के बारे में बहुत सोच सुनते हैं, धर्म, अर्थ, काम और मोक्ष। इसकी simple language में डेफिनेशन क्या है और ये आज 2024 में कैसे रेलेवेंट है?
देखिए, धर्म की बहुत बड़ी व्याख्या है, पर धर्म का सीधा अर्थ है कर्तव्यों का निर्वहन। जो हमारे कर्तव्य हैं उनकी पूर्ति, या तो अभ्युदय ने श्रेयस सिद्धि से धर्म हमारा वर्तमान अनुशासन से भरा हो और बड़ा लक्ष्य हो। तो ये एक धर्म की छोटी सी मैंने बात कह दी कि अगर हमारे पास अनुशासन है, ऐन्द्रिक अनुशासन, आर्थिक अनुशासन, समय का अनुशासन, और हमारे पास में सही संकल्प है और कल को संवारने के लिए हम सत्य के साथ हैं और अपने कर्तव्यों का निर्वहन कर रहे हैं, ये धर्म है।
कर्तव्य मतलब जो नौकरी कर रहे हैं हम वो ठीक से करें।
जो कर्तव्य का अर्थ है कि जो माता पिता के प्रति कर्तव्य है, बच्चों के प्रति, परिजन पुरजनों के प्रति, परिवार के प्रति, समाज के प्रति, राष्ट्र के प्रति, प्रकृति पर्यावरण के प्रति जो जो हमारे दायित्व हैं उनका निर्वहन करना ही धर्म है। अर्थ की बात है, बिना अर्थ के तो सब व्यर्थ है, लेकिन अर्थ में ही सब कुछ नहीं है। अगर आप धर्म के साथ जीवन जिएंगे तो अर्थ पर अंकुश होगा, अर्थ पर आपका नियंत्रण होगा।
अर्थ मतलब पैसा।
अर्थ का माना सारे साधन, और अर्थ में केवल पैसा ही नहीं आता है, आपके संपर्क साधन, आपकी आ, आपकी कि, कितनी प्रसिद्धि है, कीर्ति कितनी है, उससे भी आपके संपर्क से एक प्रकार से आप अर्थ कमाते हैं। और आज तो ऐसा ही है।
महाराज जी, ऐसा नहीं होता कि जब तक अर्थ ना आए तब तक ये सारी बातों पे विचार नहीं किया जा सकता।
देखिए, अर्थ तो पहली मांग है ही हमारी, पर अर्थ बिना श्रम साधन योग्यता पात्रता के आएगा तो आपको भटका देगा।
हम्म।
अगर वो अर्थ ऐसे आए बिना श्रम और साधन के, बिना योग्यता और पात्रता के, उसका स्रोत क्या है? और अगर उसका स्रोत सही नहीं है तो फिर वो आ, आपको भटका सकता है, जीवन में अनर्थ ला सकता है। तो ये बहुत आवश्यक है कि अर्थ का स्रोत क्या है और वो आखिर उसकी सीमा कितनी है, वो किसके लिए चाहिए? अर्थ यश प्रतिष्ठा के लिए, सुख और सम्मान के लिए, या केवल अपने को चर्चित करने के लिए, या तात्कालिक पदार्थों के भोग के लिए? तो अर्थ चाहिए किस लिए? तो अर्थ जो है वो किस किस जगह लगेगा? और अगर केवल पदार्थ ही जीवन का लक्ष्य है तो पदार्थ से प्रसन्नता नहीं आती। प्रसन्नता पदार्थ सापेक्ष नहीं है, विचार सापेक्ष है। तो अर्थ तो बहुत आवश्यक है, पर अर्थ केवल धन नहीं लाता, अर्थ केवल प्रसन्नता नहीं लाता है। प्रसन्नता विचारों के द्वारा आती है, अच्छे संकल्प से आती है, अच्छी सोच से आती है। जीवन में अगर आपके पास अनुशासन है तो निसंदेह आपके पास प्रसन्नता आएगी। क्योंकि अगर आप थॉटफुल नहीं है तो जॉयफुल नहीं रह सकते।
क्या ये बात सच नहीं महाराज जी, जिस अर्थ की कामना जब पूरी हो जाती है तो लोग वहीं रुक जाते हैं, उसी में, या माया जाल जिसे हम कहते हैं उसी में भटक जाते हैं।
बहुत से लोग तो उसको और भी बढ़ाने बढ़ाते रहते हैं और उनको ये लगता है कि ये और अधिक इसका संग्रह हो, संचय हो, भंडारण हो, इसकी वृद्धि होती रहे, इसी काम में लगे रहते हैं कई लोग तो, और वो सत्य से वंचित रहते हैं, अपने आप से, स्वयं से, अपनी प्रकृति से, अपने स्वभाव से, अपनी निजता से, अपने आप से तो बहुत दूर लोग रहते हैं। वो केवल पदार्थों के साथ रहते हैं, धन के साथ रहते हैं। तो कितना अच्छा हो कि धन ऐसा है जो आपको आपके सच का ज्ञान कराए, क्या मूलतः क्या है, ये विचार से आता है।
ये कहाँ से आता है ऐसा धन?
इसके लिए, हाँ, इसके लिए तो बहुत से साधन है।
विचार भी आपका धन है।
विचार तो सबसे बड़ा धन है, बिना ज्ञान के तो धन अर्जित होगा ही नहीं, क्योंकि हमारे शास्त्रों ने तीन बातें कही हैं। पहला है ज्ञानार्जनम, दूसरा है धनार्जनम और तीसरा है पुण्यार्जनम। बातें तीन ही हैं, चौथी कोई नहीं है। शास्त्र केवल तीन बातें कहता है। पहला है ज्ञानार्जनम, पहले ज्ञान का अर्जन किया जाए। अगर आपके पास ज्ञान नहीं है, नॉलेज नहीं है तो धन नहीं आएगा। तो धनार्जनम, फिर धन आए, और धन आ गया है तो पुण्यार्जनम, उसका ठीक निवेश करना है आपको।
तो जैसे पहले आया धर्म, धर्म यानी कि आपकी ड्यूटीज़ जो हैं, डिसिप्लिन से ड्यूटीज़ अब सिर्फ आपकी नौकरी, आपके बिजनेस नहीं है, माता के लिए, पिता के लिए, बच्चों के लिए, पर्यावरण के लिए, और इन सब ड्यूटीज़ को पालन करके फिर आपका अर्थ आएगा, जो कि विचारों का भी है, पैसे का भी है, सुख साधनों का भी है।
जी। जी,
तो ये काम तीसरे पे क्यों आ रहा है?
जो कुछ है इसे भोगना।
भोगना।
हाँ, भोगने का नाम काम है कि आप जो कुछ है इसका आप रस लें, चूंकि आप रस लेना चाहते हैं, सुख लेना चाहते हैं, तो काम माने सुख, काम माने प्लेजर, काम माने जॉय। तो काम का अर्थ है कि अच्छे वस्त्र, परिधान कैसे हों, आभूषण कैसे हों, वाहन कैसा हो, भवन कैसा हो, तो काम इत, ये सब इतना काम है। काम का अर्थ केवल आ, केवल रूप का आकर्षण नहीं है, केवल देह सुख का नाम काम नहीं है, संसार को, पूरे संसार को भोगने का नाम काम है।
हम्म।
और काम का अर्थ है कि आपका वाहन कैसा हो, भवन कैसा हो, अट्टालिकाएं हों, भूमि का विस्तार हो, बड़ी चर्चा हो, इस सब का नाम काम है। और ये बिना आ, इस पर बिना कंट्रोल किए कभी थमता नहीं है, क्योंकि बढ़ता रहता है, बढ़ता रहता है, इसका कोई अंत नहीं है, प्रपंच का कोई अंत नहीं है, काम का कोई अंत नहीं है।
हाँ, वही मैं पूछने वाला था।
और ये आपको उस अंधे अंधी गली में ले जाता है जहाँ अंत नहीं है।
दुख जैसे होता है तो उसे भी भोगना काम में आएगा।
नहीं, दुख तो कोई नहीं भोगना चाहता, दुख तो अज्ञान से आता है, दुख किसी और वजह से आता ही नहीं।
हम्म।
दुख का कारण केवल अविद्या और अज्ञान है, और किसी कारण से दुख नहीं आता।
थोड़ा एक्सप्लेन करेंगे अविद्या ज्ञान कैसे?
अविद्या ज्ञान का अर्थ है कि सच को न जानने से दुख आता है। हम सत्य को जानना नहीं चाहते, यथार्थ है क्या? हम बिना यथार्थ को समझे हम पदार्थ के सच को जानते नहीं और उसे नित्य रखना चाहते हैं, उसे सदा वैसा ही बना के रखना चाहते हैं, इसलिए दुख आएगा।
तो आप ये कह रहे हो दुख जैसी कोई चीज़ होती नहीं,
दुख होती नहीं है कोई चीज़, दुख तो अज्ञान से पैदा होती है और ज्ञान है तो मिटती जाएगी, कम होती जाएगी, उसकी डिग्री कम होती जाएगी और फिर पता लगेगा वो रह ही नहीं गया है।
किसी का कोई चाहने वाला है वो मर गया मान लेते हैं, तो उसे दुख तो होगा ही ना।
नहीं, ये जो दुख है बहुत बड़ा दुख है, लेकिन अगर ये ज्ञान है आपको कि यहाँ तो मृत्यु सत्य है, जात से ध्रुव मृत्यु, अगर मृत्यु यहाँ सत्य है, हर चीज़ मृत्यु के मुख में है, कोई ऐसा पदार्थ नहीं है जो मिट न रहा हो, कोई ऐसी भोर है जो दोपहर न बनी हो, कोई ऐसी साँझ है जो रात न बनी हो, कोई ऐसी रात है जो प्रभात न बनी हो। तो ये तो क्षणे क्षणे पल प्रतिपल परिवर्तन है। अगर यह सत्य है आपको पता है तो फिर मृत्यु जश्न है, फिर उत्सव है, फिर उससे बड़ा आनंद कुछ है नहीं कि एक नई चीज़ मिली है, नया कलेवर मिला है, एक न्यू नेस की ओर बढ़ गया आदमी, जर्जर देह से निकलकर एक न्यू बॉडी।
तो ये सत्य है, अगर ये पता होगा तो इस दुख में भी दुख नहीं होगा।
जी जी।
आपको दुख हुआ कभी किसी चीज़?
देखिए, दुख तो सबको होता है, जब जहाँ जहाँ अज्ञान है, जहाँ जहाँ कामनाएं हैं, जहाँ जहाँ आसक्ति है, मानसिक दुर्बलता है, क्यों नहीं होता दुख? तो सबको होता है। पर अगर आप सहज हैं, शांत हैं, आप सत्य से परिचित हैं, यथार्थ को जानते हैं, वास्तविकताओं से आंखें नहीं मीच लेते, तो दुख भी कम होता रहता है। अगर आप वास्तविकताओं से परिचित हैं तो फिर दुख भी कम होगा, पर दुख तो सबको होता है।
फिर मोक्ष क्या है?
बहुत अच्छी बात आपने कही है। मोक्ष माने मुक्ति, मुक्ति माने जड़ता से मुक्ति, चिंता से मुक्ति, भय से मुक्ति और अभाव से मुक्ति।
अभाव से इस
अभाव माने कमी, फिर कोई कमी रहेगी नहीं। यो वै भूमा तत्सुखम, एक ऐसी स्टेट आती है लाइफ में, एक ऐसी अवस्था आती है कि कोई कमी रह ही नहीं जाती। फिर आप कमी को जीत लेते हैं कि फिर कमी नहीं है कोई, आपको लगता नहीं कि अब कोई कमी रह गई है। इसे मोक्ष कहेंगे कि फिर आपको चिंता नहीं। अभयम सत्व संशुद्धि, फिर कुछ ऐसा आप कर लेते हैं सत्व की वृद्धि के बाद कि आपके पास भय नहीं रहता। तो मुक्ति का अर्थ है फिर कोई फियर नहीं है, फिर शोक नहीं है, भय नहीं है।
तो मोक्ष का मतलब ये नहीं कि मैं पुण्य उन्य कर देता हूँ ताकि अगले जन्म ना हो मेरे।
मोक्ष भी कई प्रकार के हैं, उसकी भी कई डिग्रीज हैं, लेकिन पहले चिंता से तो मुक्ति मिले।
थोड़ा सा विश्लेषण।
<laughs>
जीते जीते मोक्ष हो सकता है।
उसको हम एक तरफ छोड़ के पहले चिंताओं से तो मुक्त हों, पहले भ्रम और आलस्य से तो मुक्त हो जाएं, जड़ता से तो मुक्त हो जाएं, अपनी काम, अपनी आदतों से तो मुक्ति मिले, जो जो हमारी हैबिट्स, साइको बायो टेंडेंसीज जो हमें परेशान करती हैं, उनसे तो पहले मुक्ति लें।
हम्म।
और अगर इनसे मुक्ति मिल गई है तो वो भी मुक्ति मिल जाएगी।
तो कुछ स्टेप बताइए कैसे मुक्ति मिलेगी इन सब चीज़ों से, क्या-क्या करना चाहिए एक नॉर्मल इंसान को?
फियर कैसे कम हो, ये करना चाहिए पहले। फियर कहाँ से कम हो?
फियर तो आई गेस कि आप जितना नॉलेज वन नॉलेज लेते हैं डर उतना ही कम हो जाता है।
तो फियर तब मिटता है जब आप देह के सच को जान लेते हैं, अन्यथा तो फियर बना रहेगा। और दुख भी तब तक रहता है जब तक आप देह अपने को देह मानते हैं। तो जब तक अपने को शरीर मानते रहोगे, शरीर, तब तक दुख और नाना प्रकार के संशय, भ्रम और भय और कमियां बनी रहेंगी। तो जिस दिन ये पता लग जाता है कि आई एम नॉट बॉडी, जिस दिन ये पता लग जाए कि मैं विचार नहीं हूँ और मैं शरीर भी नहीं हूँ, मेंटल एक्ट भी नहीं हूँ, चिदानंद रूप है शिवोहम शिवोहम, you are ultimate bliss.
तो मैं क्या हूँ फिर?
आप वो हैं जो कभी नहीं मिटता। शरीर मिटता है, आप नहीं मिटते। तो अपनी नित्यता और अपने शाश्वत और सनातन सत्य को जान लेने के बाद आप वो हो जाते हैं, वही मुक्तावस्था है, वो मुक्तावस्था है। तो जब जिस दिन ये पता लग जाए कि मैं शरीर नहीं हूँ, जिस दिन आप शरीर से अपने को अलग देखने लगते हैं, तो ये मुक्ति का पहला कदम है। जिस दिन मन से अलग हो जाते हैं आप, तो ये मुक्ति का दूसरा कदम है। जिस दिन बुद्धि और चेतना से भी आप छलांग लगाएं और प्रकृति की परिधि से अलग छलांग लगाकर आप देख रहे होते हैं सबको, बदलने वाले जगत को, और जब आप उसके साक्षी बन जाते हैं तब मुक्ति के कपाट खुलते हैं।
तो महाराज ये सुनने में बड़ा कठिन लग रहा है, कैसे करेगा एक आदमी ये सब?
इतना सहज है, सरल है, क्यों नहीं है? जब प्यास लगती है तो पानी ढूंढते ही हैं आप, उसके बिना रह कहाँ जाते हैं? जिस दिन आपको आनंद चाहिए तो सब ये मिलता है, कहीं से पाना थोड़ा ही है, खुद में ही तो है।
आपको कहाँ आनंद मिलता है?
मुझे तो तब आनंद मिलता है कि जब मैं बहुत से लोगों के काम आऊँ।
हम्म।
तो मैं मुक्ति की बात नहीं बता रहा, मेरे द्वारा अगर हजार चूल्हे जल रहे हैं तो मेरे आनंद का सब्जेक्ट है ये।
अगर कोई ऐसा कहे कि मुझे तो आनंद है कि मैं खूब पैसे कमाऊं और अपने परिवार को खुश रखूं, उनकी सारी इच्छाएं पूरी करूं,
तो कोई बुरी बात तो नहीं है, परिवार को प्रसन्न रखना, दूसरों को
पर वो तो फिर धन कमाने से जुड़ गया ना, अर्थ से ही।
भाई अगर धन भी आ रहा है तो जिस दिन आएगा तो अच्छे काम में जरूर लगेगा। एक पहले पहले पानी को बरसने तो दो, उससे घास भी उगेगी, पेड़ों को भी मिलेगा, खेत को भी जाएगा, सब जगह एक्सेस मनी सच में काम आती है।
हम्म।
आने तो दो, पहले बारिश होने तो दो धन की, तो जरूर वो सब जगह काम में आएगा।
तो आप ये कह रहे हो कि पहले आप लायक बन जाएं, धन कमाएं, वो भी एक्सेस में कमाएं, उसके लायक बने, कर्तव्य करें अपना, उसके बाद आप ये सारी चीज़ों की तरफ जाएं।
बिल्कुल बिल्कुल,
क्या आपका ये मैसेज है?
यही मैसेज है।
ओके, तो ये हमने धर्म अर्थ काम मोक्ष की बात करी, बहुत बहुत सुंदरता से आपने बताया। Thank you so much Maharaj ji हमारे PODCAST में आने के लिए। आपके पास समय कम है, कोई बात नहीं, हम फिर कभी आपसे मिलेंगे, लंबा PODCAST करेंगे।
Thank you, thank you.
Thank you.